नमस्कार दोस्तों, हमारे YouTube channel hpjobalert में आपका स्वागत है। दोस्तों, आज की वीडियो में हम बात करेंगे hp iph recruitment 2021 के बारे में। दोस्तों, वीडियो शुरू करने से पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को दबा दीजिए ताकि नई वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके। चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। दोस्तों, हिमाचल प्रदेश iph recruitment 2021। दोस्तों, इस वीडियो में हम आपको इसकी पूरी डिटेल बताएंगे। इसमें इकतीस सौ बानवे जो पद भरे जाएंगे और इसके जो क्या क्वालिफिकेशन रहेगी, एज लिमिट क्या रहेगी, सैलरी क्या रहेगी और कब तक ये भरे जाएंगे, सारी जानकारी आपको इस वीडियो में मिल जाएगी, इसलिए अंत तक वीडियो को देखते रहिए। हिमाचल प्रदेश जल शक्ति विभाग में पैरा वर्कर के भरे जाएंगे इकतीस सौ बानवे पद। कैबिनेट से अनुमति लेकर भरे जाएंगे ये पद। दोस्तों, इसमें टोटल वैकेंसीज जो है आपकी इकतीस सौ बानवे पोस्ट रहेंगी और पैरा पंप ऑपरेटर की इसमें ग्यारह सौ पैंतीस पोस्ट रहेगी। क्वालिफिकेशन की बात करें तो टेंथ पास और ITI in electrician, wireman, mechanic, pump mechanic, motor mechanic और पंप ऑपरेटर कम मैकेनिक, ये इसकी क्वालिफिकेशन रहेगी। पैरा पंप मतलब पैरा फिटर के लिए एक सौ तिहत्तर पोस्ट और क्वालिफिकेशन इसकी टेंथ पास और ITI in the trade of fitter के इसमें ट्रेड में आपकी आईटीआई होनी चाहिए। और मल्टीपर्पज़ वर्कर के लिए अठारह सौ चौरासी पोस्ट रहेगी और क्वालिफिकेशन की बात करें तो इसमें आठवीं पास आप हिमाचल प्रदेश से होने चाहिए। और मंत्री ने बताया कि वर्तमान में दो सौ छब्बीस स्कीमों पर कुल नौ सौ नब्बे पंप ऑपरेटर, फीटर, बेलदार, चौकीदार, इलेक्ट्रीशियन, माली, डाटा ऑपरेटर इत्यादि रखे गए हैं। चार सौ उन्नीस पंप ऑपरेटरों में से तीन सौ तैंतालीस पंप ऑपरेटर आईटीआई प्रशिक्षित हैं और शेष बचे छिहत्तर पंप ऑपरेटर अनुभव के आधार पर लगाए गए हैं। इसी प्रकार बत्तीस फीटरों में से पच्चीस आईटीआई प्रशिक्षित हैं और शेष सात जो है अनुभव के आधार पर लगाए गए हैं। दोस्तों, इसमें आपकी एज लिमिट की बात करें तो मिनिमम एज आपकी अठारह साल होनी चाहिए और मैक्सिमम पैंतालीस साल। सैलरी की बात करें तो पैराफिटर के लिए चार हज़ार, पंप ऑपरेटर के लिए चार हज़ार और मल्टीपर्पज़ वर्कर के लिए तीन हज़ार सैलरी रहेगी पर मंथ। और रेगुलर सर्विस आपकी दस साल बाद होगी पैराफिटर, पैरा पंप ऑपरेटर और मल्टीपर्पज़ वर्कर में भी। सिलेक्शन प्रोसेस की बात करें तो parafitter on the basis of merit और इंटरव्यू के आधार पर आपका सिलेक्शन होगा। और जून इक्कीस दो हज़ार इक्कीस में ये जो अप्लाई कर सकते हैं आप इसके लिए, तो अप्लाई जो मोड रहेगा वो ऑफलाइन रहेगा। और इसकी ऑफिशियल नोटिफिकेशन जल्दी आपको मई महीने में मिल सकती है। तो एप्लीकेशन फ़ीस की बात करें तो अनरिजर्व के लिए नील और S C S T O C के लिए भी नील। दोस्तों, अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि नई वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके। और अधिक जानकारी के लिए आप हमारी वेबसाइट पर जा सकते हैं, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। धन्यवाद।